Meenakshi and welcome to Guidely. जल्दी से कनेक्ट हो जाएं और बता दें आप लोगों तक मेरी आवाज आ रही है या नहीं। आ जाओ, बहुत ही बेहतरीन क्लास आज की रहने वाली है, ठीक है। मेंस क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि कैसे क्वेश्चंस आपको करने चाहिए, ठीक है। हो गई स्टार्ट, आ जाओ आ जाओ। सबसे पहले तो सेशन को शेयर कर दो, ठीक है, और जितने लोग देखेंगे सेशन लाइक जरूर करेंगे, तुम लोगों को मेंस एग्जाम की कसम, ठीक है। ओहो एक सेकेंड रुको, फर्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा, करिए। जय ऑलरेडी क्विजेस आ तो रही हैं, ठीक है, जो चीजें आ रही हैं नॉर्मली आ ही रही हैं। उसके अलावा देखो ibps clerk के लिए अलग से कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ मॉक टेस्ट दो। आरआरबी कर चुके हो ना, RRB PO clerk, तो ibps clerk के लिए अब सिर्फ मॉक दो, अब अलग से क्या करना है आपको। क्विजेस देनी है तो डेली बेसिस पे जो रुद्रा विक्रम में चल रही है वो आप देते रहो। हाँ आज थोड़ा सा भाई सब लोग की एनर्जी लगेगी, क्लास अच्छी है आपकी, ठीक है, और जैसा रिस्पॉन्स रहेगा तभी मेंस क्लासेस आपकी यूट्यूब पर स्टार्ट होंगी, क्योंकि आप लोग ना बिल्कुल भी डीमोटिवेट कर रहे हो टीचर को अपने, ठीक है। अब देखो यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है ये, ठीक है। हिंदी में मत देखना, हिंदी में गलत लिखा हुआ है, हिंदी वाली लाइन को इंग्लिश वाली लाइन से देख लो। आपको दिया है P की power Q plus R is equal to one and Q की power R plus P is equal to sixteen, where P Q R are distinct natural numbers, ठीक है। तो ये पॉइंट्स अगर आता है तो आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि डिस्टिंक्ट नेचुरल नंबर का मतलब यही हुआ कि पहली बात तो सारे डिफरेंट होने चाहिए, दो वैल्यू सेम नहीं हो सकती पी क्यू आर की, किसी की वैल्यू साम मतलब सेम मैच नहीं कर सकती, और इसके अलावा पॉइंट या फ्रैक्शन में नहीं होगी, एक दो तीन चार इस तरह से आपकी वैल्यूज यहाँ पर ली जाएंगी। ओके, नाउ बात आती है क्या आगे बोला है, form a quadratic equation in term of z whose roots are 2p plus 3r and 4q। और ये आपके सारे मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। RRB clerk छोड़कर ये सारे मेंस में ऐसे क्वेश्चंस आपके देखने को मिल रहे हैं। क्लियर? अब बात आती है क्या करना कैसे है इस क्वेश्चन को। तो p की पावर आपको क्या गिवन है, q plus r is equal to one. Okay, तो मुझे एक बात बताओ, आपको पता है p q r क्या है, आपके नेचुरल नंबर्स हैं, दैट मीन्स ये जीरो फ्रैक्शन परसेंट पॉइंट में नहीं आ सकते। तो आप इतना बताओ वन कब आता है, किसी की पावर कुछ करो वन आ रहा है, दैट मीन्स वो वन ही रहा होगा ना। वन की पावर में एक्स वाई जेड कुछ भी करूं वो वन देता है। भाई पावर लगा हुआ है तो कुछ भी करूं, क्योंकि अगर ये नेचुरल नंबर से मान लो एक रखूं, दो रखूं, तीन रखूं, चार रखूं, व्हाट एवर क्यू और आर जो भी रखे, तो अगर उसकी पावर कुछ है तो सिर्फ वन की पावर ही समथिंग वन आपको देती है। दैट मीन्स क्लियर हो गया कि पी की वैल्यू तो आपकी वन हो गई, तो ये फिक्स आपका हो गया। क्यों? क्योंकि कंडीशन दी थी कि आर डिस्टिंक्ट नेचुरल नंबर्स। अब पी वन हो गया तो क्यू और आर वन नहीं हो सकते। ओके, नाउ नेक्स्ट क्या बोला है, क्यू की power r plus p is equal to sixteen. You have Q की power r plus p is equal to what, sixteen. ज्यादा मोटा हो गया है क्या पेन? चलो कोई ना, अभी छोटा, अभी पतला कर दूंगी उसको। अब सॉरी आर प्लस पी, ठीक है, तो ये पी था, इससे सही कर लेना। ओके, नाउ अब मेरे पास 16 आ रहा है, so this one is square power 2 3, तो 16 को अगर हम क्या बना सकते हैं, या तो ये परफेक्ट स्क्वायर या परफेक्ट क्यूब है। मेरे पास सिर्फ दो ही रास्ते यहाँ पर बनते हैं, क्या सिर्फ आपका यही एक रास्ता बनता है क्या, क्योंकि आर और पी 1 नहीं हो सकते, तो आपको ये मत कहना कि 16 की पावर 1 भी तो हो सकता था, तो वो नहीं possible because distinct natural number 1 अब रिपीट नहीं होगा। ठीक, तो 16 को मैं लिख सकती हूँ 4 की पावर 2 और 2 की पावर 4, ये पॉसिबल है कि नहीं? 16 को हम लिख सकते हैं, दैट मीन्स क्यू की दो वैल्यूज पॉसिबल हैं, Q is equal to 4 and Q is equal to 2। Clear है कि नहीं? आर थ्री आ रहा है, क्यू टू आ रहा है, वेरी गुड अभिनीत। तो क्यू की वैल्यू क्या आ गई यहाँ से आपकी, अगर मैंने if Q is equal to 4 लिया तो क्यू 4 लिया तो आपका आर प्लस पी कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा इस केस में, क्योंकि कंपेयर करोगे ना तो आर प्लस पी इस केस में आ गया आपका 2, और पी आपको ऑलरेडी 1 दिया हुआ है, तो अगर पी मैंने 1 रखा तो आर टू माइनस वन वन आ जाएगा, जो कि पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि P is equal to 1 है तो आर 1 नहीं हो सकता, दैट मीन्स ये केस आपका गया। अब क्या होगा, if Q is equal to what, 2, तो अगर Q 2 हुआ तो R प्लस P किसके बराबर होगा, 2 की पावर 4, तो कंपेयर कर दिया, तो Q R प्लस P अब आपका पॉसिबल है कितना, 4, तो जैसे ही इसको 1 रखा तो R कितना हो गया, 4 minus 1 3, so this is possible. तो P is equal to 1 आ गया, R is equal to 3 आ गया, और जैसे ही R is equal to 3 आया आपको क्या मिल जाएगा, Q तो था ही, Q 2 दिया था, सारी वैल्यूज आ गई, तो ये आपकी यहाँ पर परफेक्ट वैल्यू होंगी पी क्यू आर की। ठीक है, आई बात समझ में? नाउ अब आपसे पूछा है क्या यहाँ पर कि आप बता दो कि form a quadratic equation in terms of z whose roots are. तो अगर आपसे z में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने को गाइस बोला है तो मेरी एक बात बताओ, z में अगर अल्फा और बीटा यू आपके रूट्स है सपोज, तो z में क्वाड्रेटिक कैसे बनती है, z square minus product of root, ये याद रखना, into z, sorry sum of roots into z plus product of root is equal to 0, where alpha and beta are the roots of this equation. Okay, now बोला क्या था, z who, whose roots are 2p plus 3r and 4q, that means this is alpha and this is beta. Okay, तो 2p plus 3r कितना हो जाएगा, 2p का मतलब 2 into 1 और 3r, तो ये कितना हो जाएगा, 3 3 ज़ा 9। तो आप यहाँ से अगर निकालो 2p plus 3r नहीं निकाल सकते, इतनी बात समझ में आई कि नहीं? तो 2p plus 3r कितना हो, 2 into 1 and 3 3 ज़ा 9, तो 9 2 11, तो अल्फा आ गया 11। नाउ 4q, तो 4 2 ज़ा 8, क्लियर। तो यहाँ रखा तो ये क्या हो गया, z square plus minus sorry 11 plus 8 19 z, और ये हो गया क्या, 11 8 ज़ा 88 इज इक्वल टू 0।
ठीक है, समझ में आया? ऐसे तैयारी करो। ibps PO में भी आया था ऐसे क्वेश्चन, यस बिल्कुल। RRB PO को भी आप अब लोग हल्का मत समझना क्योंकि उसमें भी आने लगा है। तो अगर आपको मैं जैसे चीजें करवा रही हूँ, आप बस 20 दिन कर लोगे ना, बिल्कुल RRB PO बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे क्वांट में, ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है। तो आपके पहला क्वेश्चन था जो डन हो गया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। पेन नॉर्मल कर दिया ऋषभ ना, ओके ओके, वो मैंने नॉर्मल आपका कर दिया, ठीक, ओके। चलिए इतना क्लियर ना, हम लोग मूव कर रहे हैं आगे। समझ में आवत है तो अच्छी बात है, आवत है, ठीक है, हो गया, करो इसको, बहुत ही भ-, बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। आपका Q one Q two waste feel आ गया, पहला ही क्वेश्चन ऑसम, बिल्कुल इसी बात पे सब लोग लाइक जरूर करना सेशन को, ठीक है। और अगर आपको ऐसे क्वेश्चंस डेली बेसिस पे चाहिए देन विक्रम में आ सकते हो आप, ठीक है, क्योंकि उसमें RRB PO मेंस का बैच, पीओ CLERK MAINS का बैच फ्री है और आपके सारे पीओ क्लर्क सब कवर हो जाएंगे उसमें। कल ही से स्टार्ट किया हम लोगों ने, क्योंकि यहाँ तो रेगुलरिटी बन नहीं पाएगी, मुझे लगता नहीं है। कोशिश भी करूँगी तो मुझे ibps PO वाले एस्पिरेंट्स बोल रहे हैं मैम ibps PO का करवाओ क्योंकि RRB PO खराब हो गया है, प्री करवाओ। हर तरह के एस्पिरेंट है और दो क्लास मेरे से पॉसिबल नहीं है यूट्यूब पर। पीडीएफ का कॉस्ट आपका ट्रिपल नाइन में सब कुछ है, ठीक है। और guidely का सुपर प्लान ले लो, उसमें आपका 1500 में सब कुछ है। क्या हुआ? ओहो, पीछे तो देखो, है गड़बड़ा गया मामला। करो इसको अच्छा, चलो मैं हट जाती हूँ, करो। <laughs> बहुत दुष्ट हो तुम लोग, है ना, पीछे तो देखो। चलो बढ़िया क्वेश्चन है, बेहतरीन वन, ओके। तो यहाँ पर आपको देखो कभी भी इस तरह के क्वेश्चंस दिखते हैं और कोई रेंज देता है तो उसको आईआईटी जेई का क्वेश्चन मत समझने लगना, ठीक है, कि यार क्या आ रहा है, ठीक है। तो आजकल तो देखो अलजेब्रा बेस्ड क्वेश्चन में कोई ना कोई आप एक कड़ी होती है, कमजोर कड़ी जो आपको पकड़नी होती है। पहली बात नंबर्स पता होने चाहिए, डिस्टिंक्ट नेचुरल दिया है या समथिंग लाइक दैट, को प्राइम दिया, कंपोजिट दिया, तो वहीं से पूरा गेम फिनिश होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक। तो वो सारी चीजें याद रखिए आप, ठीक है। ये सब मैंने करवाया भी है तो आई होप आप लोग को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। Q1 Q2 में आपको दो एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं, ठीक है, किसमें किसमें, Z और Y में। Now find the correct relation between Q1 and Q2 and Y की आपको रेंज दे दी है गाइस। यहाँ पर Y की रेंज दी है क्या कि इफ Y क्या है, या तो आपने इनइक्वालिटी पढ़ी है रीजनिंग में, ठीक है। तो y की वैल्यू मिनिमम से मिनिमम वन होगी, या तो वन से बड़ी होगी या फिर वन होगी। और y की वैल्यू अगर हम मैक्सिमम से मैक्सिमम देखें टू होगी या तो टू के बराबर, मतलब जो y की रेंज है वो एक से दो के बीच में, एक भी हो सकती है, दो भी हो सकती है और एक से बड़ी हो सकती है, दो से छोटी हो सकती है। तो इन्होंने ये बोला यहाँ पर। नाउ z के केस में सेम बोला है three to four, that mean z की मिनिमम वैल्यू कितनी है थ्री और z की मैक्सिमम वैल्यू क्या है फोर। नाउ अब हमें ये वैल्यू निकालनी है, तो सबसे बेस्ट तरीका है इस क्वेश्चन को करने का क्या, कि आप यहाँ पर मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट कर लो, आपको पता लग जाएगा कि Q1 Q2 में कौन बड़ा है, ठीक है। अब ये मत कर देना कि सी एन डी या नो रिलेशन, ठीक है। तो इस तरह की अफवाहें नहीं मारनी है, आप अपने वॉल्यूम बढ़ा लें, क्योंकि मुझे लग रहा है वॉइस क्लियर है, क्योंकि कल भी मैंने चेक किया था, ठीक थी, ठीक है। आई होप आप लोग लो पे सुनते हो इसलिए आप लोग को आज लग रहा है। Three z y y square plus z plus का फोर, ये दिखा है। तो अगर मैं इसकी, इस Q1 की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू निकालना चाहूं तो मिनिमम के केस में क्या होगा भाई, मिनिमम में z की मिनिमम रखोगे ना तो z की मिनिमम वैल्यू है थ्री और y की मिनिमम वैल्यू क्या है वन, ठीक है, क्योंकि टू तो ज्यादा हो जाएगी। तो जैसे यहाँ पर रखा तो ये हो गया थ्री इंटू थ्री, y की जगह वन, दिस इज वन का square one plus three plus four, कितना दिख रहा है थ्री थ्री ज़ा नाइन और नौ चौक छत्तीस चार चालीस, ठीक है। तो मिनिमम वैल्यू आ गई फोर्टी क्यू वन की। अब मैक्सिमम वैल्यू अगर मैं निकालूं तो मैक्सिमम में क्या रखना पड़ेगा, z की वैल्यू तीन से चार तो चार हो गए और y की वन से टू तो टू हो गई, ठीक। तो अब इस एक्सप्रेशन की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी, three into four into two, y square that means two का स्क्वायर प्लस फोर और ये प्लस का क्या है फोर। नाउ चार तिया बारह दूनी चौबीस और ये कितना हो रहा है आपका दो दूनी चार, चार चार आठ, कितना हो जाएगा बताओ, forty greater than Q one, maximum minimum based questions, वो भी भाई मैक्सिमम मिनिमम हूं तो करवाऊंगी ना अपनी क्लास में, वो तो चलता ही है। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, टू ज़ा ट्वेंटी फोर और अंदर क्या आ गया आपका दो दूनी चार चार आठ और ये प्लस पांच, चौबीस अट्ठे कितना होता है one ninety two plus four, that means overall you have one ninety, sorry आठ चौको बत्तीस, ठीक है वन नाइनटी सिक्स, क्लियर। ये हो गया आपका Q1। तो आपके पास दो वैल्यू आ गई, सेम एज इट इज आप Q2 के लिए चले जाओ, ठीक है। तो Q2 के लिए क्या होगा आपका यहाँ पर, देखो Q2 दिया था four z plus z square plus z y, now minimum value क्या होगी यहाँ पर, ये तो सेम ही रहेगा, z की जगह थ्री रखा तो ये चार तिया बारह और प्लस डायरेक्ट कर रहे हैं अब ये थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये कितना हो जाएगा z into y that means three, तो ये हो गया नौ तीन बारह बारह चौबीस, ठीक। अब मैक्सिमम वैल्यू की बात कर लो तो मैक्सिमम में z फोर तो चार चौक सोलह ये हो गया और प्लस z का स्क्वायर दैट मीन्स व्हाट, फोर फोर जा सिक्सटीन और ये हो गया चार दूनी आठ, तो आठ छह चौदह, चौबीस और सोलह कितना हो गया आपका चालीस। नाउ कंपेयर कर लो, ठीक है, आपके पास Q1 में 196 है और ये 40 है, और ये कितना है 24 है और 40 है। तो मुझे क्या देखकर पता लग रहा है, ये Q2 है और वो Q1 है। तो अब Q, Q1 में देखें तो 40 और 196 इसके बराबर, इससे बड़े भी हैं और 40 की एक वैल्यू बराबर है, दैट मीन्स वो Q1 greater than equal to Q2, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। आई बात समझ में? बताओ। <laughs> पुराना गाना बजाओ, आवाज में कंपन है, अच्छा है कंपन लिखा है, मुझे कुछ और ही साउंड कर गया था तो <laughs> क्लियर। लेकिन आज ना मेरा मूड फ्रेश कर दिया। मैंने आज मीनाक्षी इनबॉक्स जिनकी पे कम्युनिटी डाली थी, उस पे ना ऐसे दुख आए हैं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के कि मजा आ गया। मतलब क्या तुम लोग कर रहे हो यार, पढ़ाई वढ़ाई करो, कुछ बन जाओ, ये सब छोटे बच्चों वाली हरकतें। पर लिटरली बहुत ज्यादा हँसी आई मुझे। हो गया क्लियर, सब समझ में आया क्यों ऐसा किया, क्यों? क्योंकि मेरे पास और कोई रीजन या कोई रास्ता नहीं था इस क्वेश्चन को करने का, हम इसी से इसको कर सकते थे। नेक्स्ट करो, बताओ। P is the लुप्त संख्या, that means missing number, find the value of P plus 12. Now क्या होगी, क्विक जल्दी जल्दी बताएँ। DI भी बहुत मनोहर है आज की, मजा आएगा आपको। मैम मैं भी था वहां। <laughs> अरे करो इस क्वेश्चन को, पर मेरा मन कर रहा है शेयर करने का तो मैं कर देती हूँ। <laughs> एक ने कमेंट किया कि मैम मैं बहुत अपसेट हूँ क्योंकि आज ही मेरी लड़ाई हुई है अपनी गर्लफ्रेंड से, इनका तो मैंने पढ़ा पूरा, तो उसने नीचे लिखा कि मेरी बस उसको इस, इस बात पर लड़ाई हो गई कि आ, ये अगस्त का महीना कितने का होता है और मतलब ibps clerk में कितने दिन, ठीक है। तो सेम कैटेगरी वाले हैं, दोनों तैयारी कर रहे हैं, इसी बात पे लड़ाई हो गई कि पजल तुम इतने टाइम में बनाती हो, मैं इतने टाइम में बनाती हूँ, कोई कोई बात ही नहीं चल रही। ऐसा लग रहा है केजी नर्सरी में लड़ाइयाँ होती हैं, मेरी पेंसिल ले ली, मेरी रबड़ ले ली। अब देखो इस क्वेश्चन को पॉइंट फाइव दिख गया तो एक चीज हमें समझ में <laughs> आती है, ठीक है, मतलब मुझे बहुत ज्यादा मजा आ गया उस टाइम आया था, अभी तो इतना इतनी हँसी नहीं आ रही। अब यहाँ पर क्या है गाइस, देखो 16 और 77, तो अगर मैं देखूं तो 16 चौका चौसठ, 16 पंचे अस्सी ज्यादा हो जाएगा, दैट मीन्स कहीं ना कहीं ये 4 टाइम्स तक जाएगा, ठीक। अब 4 टाइम्स तक 0.5 दिख रहा है तो ये डिक्रीजिंग, मैंने आपको एक तरीका बताया था कि 0.5 भी दिया है तो उस चीज को आप कैसे क्रैक करोगे। अगर सीरीज डिक्रीज करके इंक्रीज हुई है दैट मीन्स डेफिनेटली 0.5 का कॉन्सेप्ट लगा हुआ है, तो 0.5, तो यहाँ पर जैसे ही आपने 0.5 से मल्टीप्लाई किया, बारह पंचे साठ, छह आया, 6 में 2 ऐड किया, ये हो गया 2, ठीक है। नाउ नेक्स्ट वन इज, अब इसके बाद आएगा आठ दूनी सोलह तो नहीं कर सकते क्योंकि ये रॉन्ग तो है नहीं, और एट टू में हमारा लॉजिक नहीं बनेगा। तो पॉइंट फाइव के बाद एक रास्ता और अपने पास बचता है क्या, point five then one point five. तो इसको एट से मल्टीप्लाई किया, फिफ्टीन एट वन ट्वेंटी का एक जीरो तबा ट्वेल्व ही आ गया, और ट्वेल्व में कितना जोड़ोगे, चार जोड़ोगे तब जाके सोलह आएगा कि नहीं। दैट मीन्स यहाँ पर क्या हुआ, वन पॉइंट फाइव प्लस का फोर हो गया। तो अब आगे क्या बन सकता है, या तो टू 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 जा फोर, टू टू थ्री जा सिक्स बनेगा, या फिर ये भी बन सकता था दो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ठीक है। तो दो लॉजिक है आपके पास यहाँ पर, टू फोर सिक्स और टू फोर एट। एग्जामिनर घुमा सकता है क्योंकि मेंस का पेपर है। तो पहले हम छह के साथ जाना चाहेंगे, तो जैसे ही हम छह के साथ गए, so next one is point five, one point five, so next one is into two point five और प्लस का सिक्स, तो कितना आ जाएगा बताओ, ट्वेंटी फाइव सिक्स वन ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव वन जा कितना, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव में आप कितना जोड़ोगे यहाँ पर, पंद्रह जोड़ दो, ठीक है, चालीस और चालीस छह छियालीस। तो P की वैल्यू अगर फोर्टी सिक्स आती है तो P प्लस ट्वेल्व कितना हो जाएगा, फिफ्टी एट। करेक्ट है, option number A is correct, ठीक है। खून तो नहीं कर <laughs> क्या ही बोलूं मैं, मुझे खुद ही हंसी आने लगती है यार, छोटे छोटे बच्चों जैसी हरकतें। क्लियर बात समझ में आई? सारे क्वेश्चन गोल्ड हैं आज, ठीक है। सबसे इसका, इससे आपकी कमीशन लगेगी, आप लोग सब लोग लाइक करके जाओगे, ठीक है, सेशन को, और कमेंट करके बताना। क्लियर इतना? ऐसे क्वेश्चन हम लोग डेली कर रहे हैं इस टाइम। छह के साथ चलो, छह के साथ चले। अभी कोई कहेगा मैम एकला चलो, आठ के साथ चलो, ठीक है। तो 2.5 प्लस एट अगर हम करते यहाँ पर तो आठ जोड़ते भैया, कितना हो जाता है ये आपका यहाँ पर चालीस, और चालीस में कितना आठ जोड़ते तो अड़तालीस हो जाता, और इसमें बारह जोड़ते आठ दो दस, चार पाँच छह, तो ये तो ऑप्शन में भी नहीं था, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा घपला था, तो ये मैच कर रहा था अपना। नेक्स्ट, क्योंकि मैं देख लेती हूँ कभी कभी डबल पैटर्न बना देते हैं हमारे सर जी। ये करो, अच्छा क्वेश्चन है, बेहतरीन one. Again P N Q natural numbers, perfect square बनाना मैंने अलजेब्रा में बहुत बताया है, ठीक है। अभी आपका क्यूब रूट आ जाता है, फॉर एग्जांपल आपका क्यूबिक इक्वेशन आ जाती है, तो क्यूबिक इक्वेशन में आपका जो होता है आप उसको स्क्वायर में बनाकर भी क्रैक कर सकते हो, ठीक है। एक आपका एक्स कॉमन लेके आप परफेक्ट स्क्वायर भी बना सकते हो। मैंने कई सारे क्वेश्चन पेड में भी ऐसे करवाए हैं आपको, RUDRA 3.0 वाले जानते होंगे। आज के सेशन पे जीएसटी लगा दूं, दुखी हूँ ऐसे ही तुम लोगों से, तुम लोग देखते बहुत लोग हैं पर लाइक नहीं करते सेशन को, बस मुझे इसी चीज का दुख है।
अब देखो, इसको देखा तो एक ख्याल आया, बोला क्या, where p and q natural numbers, find the value of 2p plus q and find the value of q square. That means what, p and q पहली बात तो नेचुरल नंबर्स होने चाहिए, अगर ऐसा बोला है तो ये कंडीशन अप्लाई होती है, केसेस बनेंगे एक दो तो वहां रिजेक्ट कुछ करना पड़ेगा, ठीक है, तभी अपना काम यहाँ पर हो पाएगा। Q1 Q2 दिया है तो हमें डेफिनेटली यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, कंपैरिजन करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब बात आती है क्या कि सबसे पहले इस इक्वेशन को हमें देखना पड़ेगा कि मैं क्या करूं इसका, हे भगवान मैं क्या करूं इस इक्वेशन का। तो पहले P और Q को निकालो, P स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पर है नाइन क्यू स्क्वायर और प्लस सी सिक्स पी क्यू, ठीक है। तो बाज की निगाह से देखा करो, minus forty nine is equal to zero. ना क्या कर सकते हैं इसमें भाई, इसको देखो, ठीक है, इसको देखा तो एक ख्याल आया क्या, A square plus B square plus two A B क्या होता है, जो नए हैं भैया ये बहुत आसान चीज है, बहुत छड़ियां भी पड़ी होंगी बचपन में, सुना फॉर्मूला मास्टर जी, ठीक है। तो अब इसको यहाँ पर हम वही बनाने वाले, क्यों, क्योंकि nine is also perfect square, so this one is P का स्क्वायर, ये क्या हो गया आपका थ्री क्यू का whole square and A square B square plus two बाहर ले लिया, ठीक है। ए कितना है, पी है, और क्यू कितना है, थ्री क्यू है, दैट मीन्स यही तो लिखा हुआ है पूरा, और यहाँ पर 49 इधर कर दिया। So this one is what, P plus three Q का whole square is equal to what, 49, ठीक है। अब लोगों के दिमाग में ख्याल आएगा कि मैम 49 आ रहा है, सो हम यहाँ पर क्या प्लस माइनस लें, क्या लें, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि प्लस माइनस सेवन आना चाहिए, पर भैया नहीं आएगा। रीजन क्या है नहीं आने का, बिकॉज गिवन है P and Q are natural numbers, natural numbers मतलब प्राकृतिक संख्या है, तो दोनों अगर दोनों पॉजिटिव हैं और परफेक्ट स्क्वायर लगा हुआ है तो ऑब्वियसली ये दोनों क्या रहे होंगे, पॉजिटिव रहे होंगे। दैट मीन्स माइनस सेवन आने का कोई भी सवाल नहीं उठता है यहाँ पर। तो आप सीधे p प्लस थ्री क्यू कितना लोगे, यहाँ पर सेवन लोगे, ठीक है। अब मेरे पास ये एक एक्सप्रेशन निकल के आया है, तो भाई मेरे पास एक काम ये भी तो बनता है ना कि मैं यहाँ पर p और q की वैल्यू रख के देखूं, ठीक है। और मुझे दिया हुआ है कि नेचुरल नंबर्स हैं, दैट मीन्स हमारे पास एक बात भी हो गई। तो अगर मैं if p is equal to one, P one रखा तो सेवन माइनस वन सिक्स हुआ, three Q is equal to is equal to six, तो क्यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी इस केस में, थ्री टू ज़ा six. If P is equal to two, अगर मैंने P को टू रखा तो सेवन माइनस टू फाइव और Q आ जाएगा फाइव बाई थ्री, जो कि पॉसिबल नहीं है बिकॉज फ्रैक्शन पॉइंट नहीं पॉसिबल है, गिवन है P and Q are natural numbers. इतने बार बोल रही हूँ कि ये चीज दिमाग में सोते जगते भी नहीं भूलोगे, ठीक है। अब इफ थ्री रखें तो अगर तीन रखा तो ये सात माइनस तीन चार, अगेन चार बटे तीन, तीन भी पॉसिबल नहीं है। इफ P is equal to मैंने फोर रखा तो सेवन में से फोर गया three, three Q is equal to three, that means Q is equal to one. Now अगर मैं आगे जाऊंगी फोर के तो फाइव रखा तो seven minus five two by three, that means अब वन बाय थ्री और इस तरह से आने लगेगा। तो अब कोई भी वैल्यू पॉसिबल नहीं है, क्यों? क्योंकि एक से कम हो जाएगी और उसके अपॉन में थ्री करेंगे तो डेफिनेटली वो फ्रैक्शन या पॉइंट में आएगा, ठीक। तो ओनली ये वैल्यूज यहाँ पर पॉसिबल है। तो क्वांटिटी वन क्या कहती है, टू पी प्लस क्यू, और क्वांटिटी टू क्या कहती है, क्यू स्क्वायर। तो क्यू स्क्वायर ये हो गया दो दूनी चार इस केस में, और इस केस में हो गया वन। और इस केस में देखें तो ये क्या हो जाएगा टू पी, तो टू और, अ, two P, two plus two four हो जाएगा ये, ठीक है। और इस केस में देखेंगे तो चार दूनी आठ और एक नौ हो जाएगा। तो ये है आपका क्यू वन, <coughs> ये है आपका क्यू टू। तो बताइए कौन बड़ा? क्यू वन ने कहा कि भाई मैं इसके बराबर और इससे भी बड़ा, और क्यू वन ने कहा मैं इससे भी बड़ा, मैं इससे भी बड़ा। मतलब क्या, Q one again greater than equal to Q two. आई बात समझ में? या वेरी गुड नारुतो, Q one greater than equal to Q two, ठीक है। क्लियर हुई बात कि नहीं? क्लियर? चलें आगे। किसी को कोई एनीवन ऐसा है कोई जिसको कोई डाउट हो? यस, वेरी गुड, ठीक है। चीजें सब एकदम अच्छे से होती जाएंगी आपकी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आनी। नेक्स्ट करें इसको। अच्छा क्वेश्चन है, आई थिंक पार्टनरशिप का है। मैनेजिंग द बिजनेस, इसको कुछ मिल रहा है यहाँ पर, ओके, कुछ पैसा ये लेकर जाएगा। इस तरह से चीटिंग होगी तो मैं नहीं खेलूंगा। वरदाना, what happen? YouTube and paid course में क्या डिफरेंस है? देखो कंटेंट में कोई डिफरेंस नहीं है, रेगुलरिटी में और चीजें क्या-क्या प्रोवाइड करनी है उसमें बहुत डिफरेंस है। आपकी जो पेड क्लासेस होती हैं उनका कंटेंट बनता है, आप जैसे देख सकते हो ये पूरा कंटेंट बना हुआ है, ठीक है, तो आप उसकी यूनिकनेस समझ पा रहे होगे। और यूट्यूब पे क्या होता है कि समटाइम्स हम पीडीएफ बंडल या मॉक टेस्ट से क्वेश्चंस ले लेते हैं, ठीक है, वहां पर सारी चीजें स्ट्रेटजी वाइज चलती हैं। मैं पूरा शेड्यूल बनाती हूँ एक कि क्या-क्या कॉन्सेप्ट्स करने हैं, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स पर क्वेश्चन बनाने हैं, तो बहुत सारे चेंजेस भी होते हैं, ठीक है, वहाँ अलाइंड वे में सारी चीजें होती हैं।
और ऐसा नहीं है यूट्यूब पे भी चीजें, अब जैसे आप एकदम रेडी हो, आपको बस प्रैक्टिस को क्वेश्चंस चाहिए तो कभी-कभी आपको क्लासेस करनी होती है तो आप ये देख सकते हो, लेकिन आपको लगता है नहीं मुझे हर हालत में ये एग्जाम निकालना है इतने टाइम में, देन आप आ सकते हो पेड में, ठीक है। इतना रहता है कि पेड का पूरा रिस्पॉन्सिबिलिटी रहता है, ये नहीं कि बच्चे ने ले लिया एक बार किसी ने पेड तो बस खत्म, पे कर दिया तो खत्म, नहीं, आपका जब तक सिलेक्शन नहीं होता तब तक हमारा साथ आपके साथ रहता है, ठीक है। अब देखो पी क्यू आर इस, इस पेज पे करें दूसरे पेज पे करें, जगह नहीं है, चलो कोई ना इसी पे बता देती हूँ, ठीक है। P Q R entered into a partnership with an investment of सोलह हजार, आठ हजार और बत्तीस हजार। जल्दीबाजी में लोग अस्सी हजार ले लेते हैं, तो ऐसी गलती मत करना। पी क्यू आर, ठीक है, तो आठ हजार है तो इसको मैंने आठ कह दिया, और ये सोलह हजार सबके दो दो जीरो हटा दो, ठीक है, दो दो जीरो हटाए, अगर तीन तीन हटा दो ना, तीन तीन भी तो हटा सकते हैं, यहाँ से तीन हटा सकते हैं क्या, बिल्कुल हटा सकते हैं, तो ये सोलह हो गया, ठीक है, और ये हो गया हमारा बत्तीस। किससे काटोगे, आठ दूनी सोलह, आठ एकम आठ, आठ चौको बत्तीस, ये हो गया इनके प्रॉफिट का रेशियो। क्यों? क्योंकि सबने ऐसे at the end of the year की बात कर रहे हैं, तो कोई हमारे पास ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है। P is in, uh, is an active partner, तो P है आपका active partner, so that at the end of the year he got 16% from the total profit to manage the business. That means suppose अगर टोटल प्रॉफिट आपका 100% हुआ है तो उसमें से 16% तो P ले गया एज अ मैनेजिंग, जो भी था मैनेज द बिजनेस। ओके, अब बचा कितना आपका, रिमेनिंग 84% जो है वो डिवाइड कर दिया जाता है देयर कैपिटल रेशियो, मतलब जो अब इन्होंने इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग इनको प्रॉफिट बांट दिया जाता है, ठीक है। तो 16% तो ये है पी का प्रॉफिट। अब पी को कितना प्रॉफिट मिलेगा यहाँ से, तो टोटल प्रॉफिट इज चार दो छह और एक सात यूनिट यहाँ पर, ठीक है। तो पी को मिल रहा है टू बाय सेवन पार्ट, किसका, रिमेनिंग 84% का, क्योंकि 84% ही तो इसमें बांट रहे हो। तो पी का प्रॉफिट कितना हो जाएगा आपका, ये बारह सत्ते चौरासी, बारह दूनी चौबीस परसेंट। क्लियर, ये हो गया आपका यहाँ पर, समझ में आई बात कि नहीं बताओ, इतना क्लियर? ओके, चौबीस ये हो गया। अब ये पी का प्रॉफिट जो यहाँ से मिला वो था, पर पी को कंप्लीट कितना मिल रहा था, सोलह परसेंट ये भी मिला था। तो पी के अगर मैं टोटल प्रॉफिट की बात करूं तो वो कितना हो जाएगा, सोलह प्लस चौबीस, दैट मीन्स व्हाट, फोर्टी परसेंट। क्लियर। अब बोला है क्या कि at the rest of the profit divided, okay, if the difference between the profit share of P and R is 1472, तो अब P का तो मिल गया टोटल प्रॉफिट, R का और निकाल लो, तो R का कितना है यहाँ पर चार यूनिट, चार बटे सात पांच, तो four by seven of what, eighty four percent, क्योंकि इसी, इसी में से बट रहा था, सोलह तो वो अलग निकाल ले गया, बारह चौक अड़तालीस परसेंट, तो ये आर का प्रॉफिट हो गया। तो चालीस और अड़तालीस का डिफरेंस दिख रहा है आठ परसेंट, और इसकी वैल्यू आपको दी है कितनी, वन फोर सेवन टू, पूछा है टोटल प्रॉफिट, दैट मीन्स हंड्रेड परसेंट, तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, आठ एकम आठ, आठ छह चौदह, तो आठ आठ चौसठ, ओके, आठ चौको बत्तीस, और हंड्रेड परसेंट है तो दो जीरो लगा दो, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
हैं, क्या दिक्कत हो गई? क्वेश्चन को थोड़ा हाईलाइट करे, दिख नहीं रहा है भाई? मुझे तो सीधा दिख रहा है, आप इसको पूरा स्क्रीन को खोलो ना ऐसे, मुझे तो पूरा दिख रहा है भाई, मैं तो बिना चश्मे के हूँ, मेरा भी चश्मा लगा हुआ है, एकदम क्लियर दिख रहा है। हिंदी में आई थिंक थोड़ा सा नहीं है, हिंदी का मैं फॉन्ट चेंज करवा दूंगी क्योंकि हिंदी थोड़ा सा ब्लरिश दिख रहा है। ओके, आपका कलर चेंज करवा दूंगी। आई होप क्लियर होगा पॉइंट। मैं एक बार इसको बता देती हूँ क्या कि इसका जो आ, कभी भी एक्टिव पार्टनर का है, स्लीपिंग पार्टनर का कॉन्सेप्ट दिया है, हमेशा ध्यान रखिए प्रॉफिट होगा हंड्रेड परसेंट पूरा, ठीक है। अब उसमें से किसी को कुछ दे दिया, जैसे यहाँ सोलह दे दिया तो रिमेनिंग जो एट्टी फोर बचा वो हमने इनके कैप, कैपिटल प्रॉफिट रेशियो के अकॉर्डिंग इनमें बांट दिया, ठीक है। जैस, जैसे इन्होंने इन्वेस्ट किया उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हमने बांट दिया। ना प्री के पी के केस में क्या था, उसने यहाँ से कितना प्रॉफिट लिया ट्वेंटी फोर परसेंट, बट सोलह अलग से था ना जो उसको मिला था, तो टोटल प्रॉफिट कितना हुआ इस केस में उसका फोर्टी परसेंट, एंड आर का कितना हुआ four by seven of eighty four percent, तो ये दोनों का डिफरेंस पता था, हंड्रेड परसेंट टोटल प्रॉफिट निकाल दिया। नेक्स्ट डिनोमिनेशन बेस्ड करो, इस कॉन्सेप्ट को एकदम ध्यान रखना, मुझे लग रहा है ये इस बार प्री की डीआई में आएगा क्योंकि वो सिक्स फोर वाला आया है ना आपका RRB PO में, तो ये मुझे लग रहा है इस पर बेस्ड डीआई आपकी प्री में आएगी। करिए, समझ में आया? देखो क्या था, P has three hundred rupees in denomination of two rupees, one rupees and ten rupees note. तो आपने बोला है, आपसे बोला है कि यहाँ पर तीन सौ रुपए P के पास है और इस पर कितने डिनोमिनेशन के नोट है, यहाँ पर दो रुपए, एक रुपए और टेन रुपीज के ये नोट्स हैं आपके, ठीक है। फिर बोला है if the number of two rupees note are twice as that of one rupees note, suppose ये ए है तो ये आपका टू ए हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है। फिर बोला यहाँ पर क्या कि okay, Q have total one ninety rupees in denomination of what, five rupees note and twenty rupees note. The number of twenty rupees notes in Q half of that of ten rupees note in P. तो Q में जो ट्वेंटी रुपीज नोट है वो P के टेन रुपीज नोट का क्या है, आधा है। फिर बोला क्या कि आगे कहा इन्होंने क्या कि okay, find the number of five rupees note if the total notes with P is one thirty. That means आपके पास टोटल नोट्स भी दे रखे हैं वन थर्टी। कंफ्यूज मत हुआ करो रुपीस से और नंबर ऑफ नोट्स से। रुपीस का मतलब क्या हुआ, नंबर ऑफ नोट्स से उनके डिनोमिनेशन की जितनी भी वैल्यू थी उसको मल्टीप्लाई करके हम रुपीस लाते हैं और नोट्स आपकी डिफरेंट थिंग। जैसे ये आपका टोटल ये हो गया तो टू ए प्लस ए, और ये वाले कितने बचेंगे भाई, वन थर्टी में से two A plus A three A minus कर दो, that means this one is one thirty minus three A, तो दस रुपए के नोट आपके इतने यहाँ पर हो जाएंगे। अब टोटल रुपीस कितने दिए हैं, थ्री हंड्रेड रुपीज दिए हैं, तो ये टू ए, टू ए के कितने हैं भाई, टू ए नोट्स किसके हैं, दो रुपए के, तो इनका टोटल प्राइस हो गया वैल्यू ऑफ मनी इतना।
प्लस यहाँ पर आता है क्या, एक रुपए के कितने नोट हैं आपके पास, एक, तो value of money is this. दस रुपए के कितने हैं आपके यहाँ पर, वन थर्टी माइनस थ्री है, so value of money is this and total value of money is three hundred. Okay, now अब इसको बताओ कैसे करोगे, ये तेरह सौ, ये तीन सौ, तो तेरह में तेरह सौ में से तीन सौ गया, एक हजार इधर लिख दो। अब क्या बचा, ये दो दूनी चार और पांच, फाइव है ये हुआ और माइनस थर्टी है ये हुआ, तो थर्टी है इधर आएगा, माइनस थर्टी है में से फाइव गया, माइनस ट्वेंटी फाइव है, इसको इधर ले आया तो इसको इधर लाओगे तो पच्चीस ए आपका यहाँ बच गया। ए की वैल्यू कितनी आ गई, ट्वेंटी फाइव फोर दा, दैट मीन्स ए की वैल्यू हो गई आपकी फोर्टी। क्लियर। नाउ ए की वैल्यू जैसे ही आपकी फोर्टी आई, आपको बोला था पी के टेन रुपीज का आधा है ये, क्योंकि क्यू को टारगेट कर रहा है, क्यू के मैं पूछा था कि क्यू के फाइव रुपीज नोट बता दो कितने हैं, तो ये कितना आ गया आपका चालीस, तो चार तिया बारह, एक सौ बीस, तो दस रुपए के आपके नोट आ गए कितने, दस। ओके, और ये कितने हैं बीस रुपए वाले, दस के आधे मतलब पांच नोट हैं आपके बीस रुपए के। क्यू में वैल्यू ऑफ मनी टोटल कितना है आपका वन नाइनटी, तो आपके पास अगर बीस रुपए के पांच नोट हैं तो इसका वैल्यू ऑफ मनी कितना हो गया, बीस पंचे सौ, घटा दो, तो रिमेनिंग जो नब्बे यहाँ पर बचा, नब्बे रुपए वो किसके होंगे भाई, दो ही तरह के नोट थे, पांच रुपए के या बीस रुपए के, तो ये पांच रुपए के नोट आ गए। Number of note, total money की वैल्यू है नब्बे रुपए, तो टोटल नंबर ऑफ नोट क्या होंगे, रुपीज से पांच रुपए को डिवाइड कर दो, अठारह पंचे नब्बे, eighteen is the correct one. आई बात समझ में, क्लियर हुआ कि नहीं बताएं। क्वेश्चन अच्छे हैं, कॉन्सेप्चुअल है, हर एक चीज क्लियर हो रही है। मान लो किसी भी कॉन्सेप्ट का आपको आता है, तभी मैंने बोला था कि जो आरआरबी आपका पीओ मेंस का जो बैच है, बीस क्लासेस भी उसकी कर लोगे, मेंस खत्म आपका, ठीक है, आरआरबी पीओ लाइक। क्यों? क्योंकि प्रीलिम्स लेवल तक की आपकी प्रैक्टिस यहाँ पर इनफ हो चुकी है। आपको बस चाहिए अच्छे क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए। अगर अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मजा आया, ठीक है। डिनोमिनेशन बेस्ड अगर प्री में डी आई आती है, फोर सिक्स वाली आई थी, छोड़ आए थे लोग, कुछ नहीं होता। चार चौवे मार रहे हो तो रन कितने बनाए, फोर फोर सिक्सटीन ही तो बनाए। मतलब क्रिकेट देखने के बाद इस तरह की गलतियां हो रही है, क्यों? क्योंकि वो रिटर्न फॉर्म में आ गया। नाउ दिस वन, ये बहुत ही बेहतरीन डीआई है, ठीक है, बिल्कुल exact ditto level for RRB PO mains, ठीक। RRB PO mains we can say for IBPS clerk mains, RBI grade B prelims and sbi clerk mains, ठीक है। तो ये ऐसे डीआई आ सकती है। करो दादा नहीं है, क्वेश्चन बहुत आसान है ये। वे टू बैंकर कह रहे हैं एक बार फिर से बता दीजिए, आप एक बार पूछ लो, ठीक है, कौन सा पॉइंट नहीं समझ में आया। शेयर वेयर नहीं करते हो सेशन को, स्टूडेंट है ही नहीं।
समझ रहे हो डेटा? आरआरबी का एक भी एग्जाम अच्छा नहीं गया, क्या ही बताऊं मैं, आप लोग पता नहीं क्या कर रहे हो। मैं क्वांट में तो आपको कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए, मैं जिस हिसाब से पढ़ा रही हूँ। इवन यूट्यूब वाले स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि मैम प्रीलिम्स बहुत अच्छा गया। एक लड़की का मैसेज आया था एक महीने पहले, उसके फोर्टी वोर्टी मार्क्स आ रहे थे टोटल, आ ही नहीं रहे थे एग्जाम में, सिक्सटी फाइव करके आई है वो। कह रही मैम इतना इंप्रूवमेंट हुआ है, एक महीने में ही हुआ है, क्वांट में ही नहीं हो रहा था उसका। रेगुलरिटी नहीं है आपकी। आप लोग ना अपने आप से पूछो खुद से कि मैं कहाँ पर गलत हूँ, मैंने कहाँ मेहनत नहीं करी, क्योंकि मेहनत करने वाले को तो कोई दिक्कत होनी ही नहीं है भाई, आप सब कर सकते हो। आई कोई value L is equal to twenty five, किसने निकाला? नारुतो, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। देखो यहाँ पर ना एल तो निकालना बहुत आसान काम है, ओके, एल के लिए तो कुछ है ही नहीं यहाँ पर, आपके लिए बाकी की चीजें हैं निकालना कि आप कैसे निकाल रहे हो उनको। पहले आप जाओगे किस पर, एल पर, फिर उसके बाद किस पर जाओगे आप, क्यू पर जाओगे, देन आफ्टर दैट आपका क्या निकल के आएगा, पी निकल के आएगा। ओके, सो चलो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा थोड़ा बताना स्टार्ट करती हूँ। वेरी गुड एम अनुराग, बहुत बढ़िया। ठीक है, अब यहाँ पर देखो क्या था, आपसे क्वेश्चन में बोला है the first pie chart shows the percentage distribution of the number of employees in department P and the second pie chart distributed in department Q. That means ये department P का डेटा है और ये आपका किसका डेटा है, Q का डेटा है। Now everything is in variable form, ठीक है, तो बिल्कुल यही लेवल आपका रहने वाला है अगर इसमें आता है, ठीक। तो सबसे बड़ी बात हमारे लिए यहाँ पर ये आती है कि अब हमारे पास वेरिएबल्स है, तो सबसे पहला काम ये बनेगा कि हम वेरिएबल्स को यहाँ पर फाइंड आउट करें। तो अब बताओ मुझे क्या कि आप नोट पर जाओगे, क्यों? क्योंकि यहाँ से हमारा कुछ नहीं क्लियर हो रहा, तो नोट से जरूर ना जरूर कुछ क्लियर होगा। Percentage distribution of the number of employ in department P of company B, तो P in company B, P का B कौन सा है, ये है, that means L percent, okay, is equal to the percentage distribution of the employ in department Q in D. तो Q in D that means this one, तो L परसेंट है, दोनों में परसेंटेज है तो वो तो वैसे ही कैंसिल हो जाएगा, तो L is equal to two L minus twenty five. So easily we have L is equal to twenty five, ठीक है। अब L तो आ गया, again we have two unknowns here, Z and Y, okay. Now आगे पढ़ते हैं क्या दिया है, number of employ in the department P of all the companies together. तो P डिपार्टमेंट में जो है वो two by three of the department Q, all the companies together, that means we can say P by Q total is equal to what, two by three. ये रेशियो आपका यहाँ पर गिवन है, क्लियर। अब लास्ट में बोला है total number of employees in A is five twenty.
तीन पॉइंट दिए हैं, तीनों से आपका आ जाएगा परफेक्ट डीआई, बहुत मजेदार, ठीक है, फंसोगे नहीं, इस तरह का कोई डीआई आएगा तो इससे ज्यादा कुछ नहीं बनाएगा वो। अब बात आती है क्या एल तो भाई मेरे पास आ गया, अब मैं कैसे निकालूं, यहाँ पर तो एल आया ना, अगर मैं यहाँ पर एल की वैल्यू रख दूं तो ये पूरा वाई में दिख रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर मैं पी पर गई तो पी पर मेरा काम नहीं बन पाएगा क्योंकि यहाँ वाई के साथ जेड भी है, अगेन टू वेरिएबल्स, बट यहाँ एक वेरिएबल है और आपको पता है पाई चार्ट परसेंटेज में दिया है तो पाई चार्ट की पूरी परसेंटेज में वैल्यू हंड्रेड डिग्री होती है, सॉरी हंड्रेड परसेंट होती है, डिग्री दिया होता तो आप थ्री सिक्सटी डिग्री के इक्वल करते हैं, सिंपल, ठीक। तो अब इसको पूरा ऐड करके सौ परसेंट के इक्वल करेंगे तो परसेंटेज हटा दो, क्यों, क्योंकि सब में लगा है वो कैंसिल हो जाएगा। Two L minus twenty five, L पच्चीस दूनी पचास माइनस पच्चीस, तो ये आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट ही तो एक तरीके से आया। तो अगर ये आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट आया है तो सबको कर दो ऐड, क्या हो जाएगा ये आपका twenty five, okay is equal to कितना आ जाएगा ये twenty five plus one point five Y plus y by two plus one point seven five y is equal to what, hundred. Okay, तो हंड्रेड पच्चीस गया यहाँ पर आ गया पचहत्तर, पचहत्तर आया। अब ये क्या है आपका एक तरीके से पॉइंट फाइव वाई तो है, ठीक है, वाई बाई टू को हमने लिख दिया तो पॉइंट फाइव इसमें जोड़ा कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और टू को इसमें जोड़ा तो ये हो गया three point seven five Y. ये दो परसेंटेज जीरो पॉइंट हटाया तो दो जीरो यहाँ पर आए, पंद्रह से काट दो, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह बचे पचहत्तर, ये गया पंद्रह बचे पचहत्तर, पच्चीस दूनी पचास, तो y की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास ट्वेंटी। ना y is equal to twenty, अब y की वैल्यू इसमें रखोगे तो z आ जाएगा। क्लियर? ऐसे आपको इस केस में यहाँ पर करना था, ठीक है। हिंदी मीडियम के लिए उदित कह रहे हैं बहुत टफ है, बिल्कुल भी टफ नहीं है भाई, क्या टफ है, मैंने अभी हिंदी में भी क्वेश्चन लगाया था पीछे, अब मेरे पास ऑप्शन नहीं है गाइस कि मैं हिंदी भी ले आऊँ, इंग्लिश भी ले आऊँ और सॉल्व भी कर लूँ, डीआई भी ले आऊँ, ठीक है, क्योंकि मेंस में यही होता है, हम एक पेज पे सारी चीजें नहीं रख सकते, ठीक है। पीडीएफ में आपका बायलिंगुअल में दे दूंगी, समझाया पूरा हिंदी में है। क्या है परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन, पी में बोला है क्यू के बराबर है, इतना नॉर्मल सी है इंग्लिश, ठीक है। फिर बोला है नंबर ऑफ एम्प्लॉय डिपार्टमेंट, जो पी में नंबर ऑफ एम्प्लॉय थे टोटल वो क्या है two by three part, two by three times है किसका, जो क्यू में टोटल है। और एम्प्लॉय इन ए, ए के जो टोटल कंपनी के एम्प्लॉय हैं वो आपको 520 दिए हुए हैं। ए का मतलब क्या, ए तो यहाँ पर भी है, ए तो यहाँ पर भी है, ठीक है, तो दोनों ए के एम्प्लॉय आपको दिए हुए हैं, मतलब ये और ये, समझ पा रहे हो? बताओ ये बात समझ में आई, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, अब आप क्या करो, कुछ नहीं, ये पूरा z में था, इसकी भी वैल्यू निकाल लो। कैसे निकालोगे इसकी वैल्यू, ये भी तो पूरा हंड्रेड परसेंट के बराबर होगा। यहाँ लिख दूं मैं, इधर थोड़ी सी जगह है, एक सेकेंड, इधर जगह है ना। अब देखो मेरी बात सुनो, ये y माइनस फाइव है, y की वैल्यू ट्वेंटी आई, तो ये कितना हो गया ट्वेंटी माइनस फाइव, फिफ्टीन हो गया ये, ठीक है। तो fifteen percent plus Z percent plus L की वैल्यू भी निकाल चुके हो twenty five plus two Z is equal to किसके, हंड्रेड होगा ना पूरा पाई चार्ट। तो अब बताओ पंद्रह और पांच कितना होता है, चालीस, चालीस में से सौ गया साठ, तो ये आ गया चालीस में से सौ नहीं, सौ में से चालीस ठीक है। Three Z is equal to sixty, तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी twenty. Now everything is clear. Z twenty, L twenty five और वाई ट्वेंटी, क्लियर। अब हम इस पेज को आ, हटाएं, कुछ एडजस्ट कर लो थोड़ा सा, ठीक है। देखो मैं कोशिश करती हूँ कि आपको अच्छे से समझाऊं, मैं चाहूँ तो ओबीएस से भी इस क्वेश्चन को पढ़ा सकती थी, पर बोर्ड से इसलिए आई हूँ मेंस पढ़ाने ताकि आपको चीजें क्लियर हों और अच्छे से, ठीक है। अभी पेड वाले कह रहे हैं मैम पेड बोर्ड पे लो, तो वो भी आपका स्टार्ट हो जाएगा, पेड क्लासेस भी आपकी बोर्ड पे स्टार्ट हो जाएगी, पर पेड क्लासेस के ही कंटेंट है ये सारे, आप देख सकते हो। ये सारी चीजें मैं करवा रही हूँ अभी लाइव। हो गया क्लियर? किसी को कोई डाउट? बढ़े आगे, चलो। नाउ यहाँ पर आपके पास अब मेन बात आती है क्या कि मुझे ये सारी वैल्यूज लिखनी पड़ेंगी ना। अब मुझे दिया था ए के एम्प्लॉय कितने हैं, 520%, ओके। तो 520% हमारे पास टोटल ए के एम्प्लॉय हैं, तो हम क्या करें यहाँ पर बताओ। हम्म भाई पी और क्यू एक ही जगह से तो टोटल आए होंगे, ये बात समझ में आ रही है कि पी और क्यू दोनों टोटल कंपनी में ए में कितने हैं, 520 आपके पास इन्होंने दे दिया, ठीक है। और अगर हम इधर बात करें तो जेड, और ये है हमारा कितना 1.5y और ये है आपका जेड। तो सारी वैल्यूज आई थी, मुझे एक बार बता दो कितनी आई है। जेड आया है आपका 20, एल आया था 25 और क्या था, और एक वैल्यू कोई और बची ना, वाई कितना आया था, वाई 20 आया था, पक्का एक बार चेक कर लें तो क्रॉस चेक करो कि तुम लोग क्या बता रहे हो, मेरी समझ में नहीं। अब ये आपका है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, तो ट्वेंटी परसेंट ये है आपका, और दूसरे वाले का कितना है वन पॉइंट फाइव ऑफ फाइव, मतलब पंद्रह दूनी तीस, ये है थर्टी परसेंट, ओके। और ये टोटल वैल्यू कितनी दी रखी है आपको यहाँ पर फाइव ट्वेंटी। अब ये किसके रेस्पेक्ट में है ये कौन बताएगा? ये हमें यहाँ पर एक लाइन दी है कि टोटल पी डिपार्टमेंट और क्यू डिपार्टमेंट का रेशियो कितना है टू इज टू थ्री। सो मैंने इसको टू ए कह दिया और इसको थ्री ए, तो मतलब ये पी वाली वैल्यू जो है वो टू ए के रेस्पेक्ट में है और ये जो क्यू वाली वैल्यू है थर्टी परसेंट ये थ्री ए के रेस्पेक्ट में होगी। दैट मीन्स अगर टू ए थ्री ए मिल गया तो इस पाई चार्ट की वैल्यू मिल गई टोटल और इस पाई चार्ट की वैल्यू आपको मिल गई। ये हो गया बीस दूनी चालीस परसेंट और ये हो गया आपका कितना थ्री थ्री नाइन, 90 percent and this one is A is equal to five twenty. आप यूनिट वाइज भी जा सकते थे, मैंने ए मान लिया, ठीक है, कोई जरूरत नहीं है लिखने की। नौ चार तेरह, तो तेरह चौको बावन, ए की वैल्यू अगर आपकी चार आ रही है तो आ, एक की वैल्यू चार आ रही है तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार सौ ही तो होगी। वन थर्टी परसेंट की वैल्यू अगर फाइव ट्वेंटी है, थर्टीन परसेंट की वैल्यू आपकी आई फिफ्टी टू, वन परसेंट की वैल्यू फोर, तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी हो गई, फोर हंड्रेड। तो आपकी ए की वैल्यू आ गई four hundred. Now this one is two A, ठीक है, ये टू ए था तो ये चार दूनी आठ, तो पी वाले पाई चार्ट की वैल्यू इतनी और ये होगी आपके पास इतनी। क्लियर? तो अब देखो क्या हमारे सबसे ज्यादा क्वेश्चन तो यही बन गए, इस इस वाली डीआई से हम कम से कम पंद्रह बीस क्वेश्चन बना सकते थे नॉर्मली। एक तो हमसे कुछ भी पूछ सकता था कि वेरिएबल की वैल्यू बता दो, बता दो एंड ऑल, तो हम इसे निकाल सकते थे ना। अब आपके पास वैल्यू है, जल्दी से आपको क्या करना है, यहाँ पर टेबल बना लेनी है, क्या पी की और क्यू की, कितने हैं ए बी सी डी, तो ए बी सी और डी, ठीक है। पी में कितने हैं आपके पास आठ सौ और क्यू में कितने हैं बारह सौ। तो भाई अब इसमें आ जाओ, ये बीस परसेंट था तो आठ दूनी सोलह है, ये बीस परसेंट है तो आठ दूनी सोलह, तो ये एक सौ साठ हो जाएगा, ठीक। फिर यहाँ पर आठ सौ का एल परसेंट मतलब ट्वेंटी फाइव एट का कितना होता है टू हंड्रेड, ये टू हंड्रेड हो जाएगा। फिर आठ सौ का टू जेड परसेंट मतलब कि जेड बीस दूनी चालीस, तो आठ सौ को बत्तीस, तीन सौ बीस हो गया ये। फिर डी के केस में आओगे तो ये y माइनस फाइव है, मतलब twenty minus five fifteen percent, तो पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस ये आपका, ठीक है। सेम क्यू में आओगे तो one point five that means पंद्रह दूनी तीस, तीस परसेंट ये हो गया। One point seven five Y का मतलब क्या होता है बताओ, इसका y की वैल्यू कितनी आई है, बीस आई है ना, तो इसको क्या करोगे one point seven five into twenty, ठीक है। तो पहली बात तो ये वन बाई फाइव हो जाएगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा आपका पाँच या पंद्रह और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, आठ पाँच चालीस, आठ चौको बत्तीस, कितना हो जाएगा बताओ, कितना आ रहा है, आठ चौको बत्तीस चार छत्तीस, तीन सौ साठ आ रही है क्यू की वैल्यू। इज इट क्लियर और नॉट, देख लो करके, ठीक है, मैंने ऑरली किया है, सही होना चाहिए। बाकी y बाई टू, तो y बाई टू बीस, तो दस परसेंट, सॉरी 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 हम क्यू का निकाल रहे हैं ना, तो हम बारह के रेस्पेक्ट में निकाल रहे थे, तो ये कितना हो जाएगा आपका y बाई टू, तो टेन पर y बाई टू मतलब टेन परसेंट, तो इसका हो जाएगा ये एक सौ बीस। फिर इधर है two L minus twenty five percent, तो पच्चीस दूनी पचास, तो ये पच्चीस परसेंट हो गया, और पच्चीस परसेंट किसका वन बाई फोर, तो चार तिया बारह, ये तीन सौ हो जाएगा आपका। हमने कुछ गड़बड़ लिख लिया क्या वैल्यू, कुछ स्किप किया है मैंने यहाँ पर, हम्म ऊपर कर दिए, ठीक है, एक सेकेंड, थ्री सिक्सटी आई थी क्योंकि ये हमने किसके रेस्पेक्ट में निकाला था, तीस, तो ये हो गया कितना, बारह तिया छत्तीस, और ये वैल्यू कितनी आएगी अपनी one point seven five percent, तो ये दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह पंद्रह, दो एकम दो और एक तीन, तो थर्टी फाइव ये हो जाएगा। तो आपका ये कितना आएगा यहाँ पर थर्टी फाइव, बारह पंचे साठ और बारह बारह छत्तीस, four twenty. Y by two ten percent, तो ये हो गया वन ट्वेंटी। अब सही है, ठीक है, हम एक स्किप कर गए थे ये वाला part. Two L minus twenty five, that means what, ये हुआ fifty minus twenty five, twenty five percent, तो वन बाय फोर तीन सौ। क्लियर? एक बार चेक कर लो सारी वैल्यूज। रिपीट, क्या कोई कहीं दिक्कत हुई है बताओ? ये थ्री हंड्रेड लिखा है, ठीक है, थोड़ा सा राइटिंग का इशू है क्योंकि नीचे लिखना पड़ रहा है, मेरा झुक, झुकना पड़ेगा लो, ठीक है। यहाँ पर ये 1.75 y था, तो y की वैल्यू आपके पास कितनी थी 20, तो मैंने 1.75 को अलग निकाल लिया और y परसेंट ट्वेंटी परसेंट की जगह वन बाय फाइव कर दिया, तो ये कितना हुआ पांच दिया पंद्रह और ये हुआ फाइव फाइव, तो पॉइंट थ्री फाइव को सीधे आप बारह से मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है, क्योंकि दो सॉरी पैंतीस को बारह से, क्योंकि पॉइंट थ्री फाइव दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, ठीक। तो ऐसे आपको यहाँ पर करना था। I hope सारी चीजें क्लियर होंगी। कुछ नहीं किया है, जो वेरिएबल आए थे पाई चार्ट बना लो, प्री का क्वेश्चन बन जाएगा और सारी वैल्यू हमने निकाल दी, ठीक है। नेक्स्ट, अब बात आती है क्या हमारे क्वेश्चंस की, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये रहा, करें। पहला क्वेश्चन दिख रहा है आपको। क्वेश्चन अब इसके बहुत इजी हैं, ठीक है। जो भी हमारी अग्नि परीक्षा थी वो खत्म हो चुकी है, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चंस बहुत इजी हैं, बट ये डीआई गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है, you can expect in all examination, ठीक है। Even IBPS PO, SBI PO, RRB PO, क्योंकि मॉडरेट लेवल में हमेशा आपसे कहती हूँ कि वो सब में एक्सपेक्टेड होता है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर बात आती है क्या, company D, the number of male department P is same as that of female department and Q, ठीक है। तो अगर हम डी में जाएं तो पी में आपको क्या दिख रहा है टोटल 120। फिर बोला है क्या, ओके तो मान लेते हैं ना क्या जा रहा है, पहला क्वेश्चन तो है थोड़ा सा। अगर हम डी में जाएं तो डी में पी का डी में कितने हैं टोटल हमारे पास 120, ओके। और क्या अगर इसको बोला है कि जो मेल है, मतलब डी में, पी के डी में जो मेल है वो किसके बराबर है, same as that of female in company Q, ठीक है, दैट ऑफ, तो क्यू में अगर हम डी में जाएं तो इसके फीमेल के बराबर है, तो ये हमने सपोज ए मान लिया, ठीक है। तो अब हम पी और क्यू के बात करें तो अगर ये ए है मेल और फीमेल, तो अगर हम बात करें पी के फीमेल की, तो टोटल पी में 120 थे, तो पी की फीमेल कितनी हो जाएंगी, 120 माइनस ए, ओके। और यहाँ पर ये क्यू के फीमेल हो गए तो क्यू के मेल कितने हो जाएंगे, क्यू में टोटल कितने थे 300, तो 300 में से क्यू की फीमेल ए माइनस कर दी। बोला क्या था, find the difference between the male in Q and female in P, इन दोनों का डिफरेंस बता दो, क्या 300 माइनस 120 कितना आ जाएगा बताओ, 300 माइनस 120 कितना आया 180। और ये बोला है what percent of the total employ in Q in D, तो क्यू इन डी कितने थे 300, तो 60% आ रहा है। Option number D is correct. वाह वाह वाह, जेल जाएंगे मारेंगे आंख, पता नहीं क्या क्या तुम लोग लिखते रहते हो बकवास फालतू की। भैया पढ़ लो ना हुआ करो, यहाँ फालतू में तबाह हो जाओगे, कोई मतलब नहीं है, ब्लॉक कर दिए जाओगे। क्लियर? क्वेश्चन अच्छा था, मे बी इसमें अगर सी एन डी दिया होता तो मैक्सिमम एस्पिरेंट्स उसमें सी एन डी लगाए थे। क्यों? क्योंकि मेल फीमेल का एक का ही पता है, दूसरा रिलेट ना कर पाते। बट यहाँ पर एक पॉइंट ये था कि डिफरेंस दे दिया था, तो कभी भी आप वेरिएबल मान रहे हो और उन दोनों चीजों का डिफरेंस दिए तो देख तो लो कहीं वो कैंसिल तो नहीं हो रहा। तो यहाँ पर क्या था भाई, ये 120 माइनस ए, 300 माइनस ए, तो 300 माइनस ए माइनस 120 माइनस ए, तो ये माइनस प्लस कैंसिल, तो 300 माइनस 20 डिफरेंस आ गया 120। बोला था क्यू में डी के टोटल कितने थे 300 से, बता दो कितना परसेंट है, तो 3 हो गया, 60% आपका आंसर यहाँ पर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट, तुम लोग ना बदनाम करते हो लेडीज टीचर्स को इस तरह के कमेंट करके, क्यों? क्योंकि लोगों का परसेप्शन बन जाता है ना, फिर वो हमें हमारे काम से नहीं जज करेंगे, फिर वो बोलेंगे यार बहुत आते ही हैं इनकी क्लास में, ठीक है। तो मैं इसलिए डायरेक्ट ब्लॉक कर देती हूँ, पढ़ाई करो, दिमाग का दही ना करो। कल हम लोग आ, ये पेड क्लास में मैं क्लास ऐड कर दूंगी गाइस, ठीक है। कल आपकी 4 बजे होगी आरआरबी की क्लास, मैंने आज आप लोग को इन्फॉर्म किया था कि यूट्यूब पर होगी क्लास। चलिए, the number of male employ in department Q A is twice as that of female, ठीक है। तो इन्होंने बोला है जो क्यू में मेल है हमारे वो क्या है, ट्वाइस ऑफ that of female. ठीक है, तो twice of that of female मतलब मेल और फीमेल का रेशियो इतना दिया है, तो क्यू में ए के कितने हैं आपके 360, तो ये 360 में बांटोगे, 3 यूनिट की वैल्यू इतनी, एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी 120। बोला क्या है कि male employ in Q of A is what percent of the male कितने आ रहे हैं आपके, बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस हो गए। Is what percent of the total number of employ in department P of all the companies together. तो all the companies together P के 800 आए थे, तो आठ से आठ त्रिक चौबीस, तीस percent. Option number C is correct. 15 क्यों आ रहा है, चेक करो भाई एक बार, गलत किया है मैंने किया आपने। कितने क्वेश्चन बाकी है, नहीं थी एंड कर दें क्लास, बताओ। ठीक है, आप लोग बताओ, वैसे डी आई हो जाए फिर 2-3 क्वेश्चन और फिर एंड क्लास। ठीक है, एटलीस्ट मैं आती हूँ तो यार सारा लेकर आती हूँ, ऐसे ही बहुत दिन बाद मेंस लेकर आए, एक एनर्जी रहती है मेंस पढ़ाने में, एक बात तो है, क्योंकि अच्छे क्वेश्चन होते हैं कुछ, हम लोग भी अच्छा देख रहे होते हैं यहाँ पर, नई चीजें होती हैं पढ़ाने को। प्री में तो वही है घूम फिर के, कितना भी मैं एडवांस कर लूँ अब मेंस में तो नहीं पहुंच जाऊंगी। Find the difference between the employ of company B and D. तो बी के अब एम्प्लॉय की बात हो रही है, तो अब एम्प्लॉय का मतलब ये पूरा कितने दिख रहे हैं, चार दो छह, छह सौ बीस, और डी के कितने दिख रहे हैं, 420, तो दोनों का डिफरेंस कितना दिख रहा है आपको, 200। Option number D is correct. Next, number of employ in department Q of company A, तो कितने हैं 360, is how much percent more और less than the department P of C, कितने हैं 320। इससे कंपैरिजन हो रहा है, इसको नीचे ले आओ, डिफरेंस कितना है दोनों का, 40 गुणे 100, तो चार एकम चार, चार अठे बत्तीस, और one by eight fractional value होती है 12.5% की। ठीक है, कुछ सॉल्व नहीं करना होता, जो चीजें फ्रैक्शन में याद है उनको आप डायरेक्ट लिखो। ठीक है, तो ये सारे फायदे होते हैं आपके। Next, find the difference between the employ in department P of all the companies together and Q all the together. तो 800 और 1200 ये तो हमने पहले ही निकाल लिया था, तो 400 का difference, none of these, option number E यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलिए करिए, बढ़िया क्वेश्चन है, इसका आंसर देखते हैं कितने लोग देते हैं यहाँ पर। करो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, ठीक है, 5 स्टार क्वेश्चन कह सकते हैं, इजी बहुत है ये। अब डिपेंड आप पे करता है, आप इसकी इजीपन को समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो।
एक्चुअली आप जहाँ फंस रहे हो ना, जेड निकालने की आई थिंक कोई जरूरत नहीं है, ऋतु, ऋतुपर्णा है नीति, बट देख लेते हैं क्या जरूरत पड़ेगी क्या नहीं पड़ेगी। आप बताओ, बोला क्या है, a vessel contain Z M L of solution of milk and water. आपके पास जेड है, ठीक है, रेशियो कितना दे रखा है मिल्क और वाटर का, टू इज टू थ्री का टू इज टू वन का इनिशियली, ठीक। फिर उन्होंने कहा है क्या कि अब when 12 ml milk is added to the vessel the new solution is 20, तो 12 अगर हम ऐड कर देते हैं तो यहाँ पर नया सॉल्यूशन हो जाता है कितना, 20 आ जाता है, ठीक है, ml मिल्क। मिल्क ऐड करने पर मिल्क कितना हो जाता है, दैट मीन्स इनिशियली मिल्क कितना रहा होगा, 8 रहा होगा, ठीक। फिर बोला है इन्होंने कि vessel P contain milk and water in the solution in which milk is 2Z plus 16%, ठीक है। तो बिल्कुल निकालना पड़ जाएगा, क्यों, क्योंकि P में इन्होंने बोल दिया है क्या कि जो मिल्क है वो 2Z plus 16% है, ये मिल्क की बात हो रहा है। In while Q contains milk and water is three is to two ratio, तो अगर थ्री इज टू टू का रेशियो है मिल्क और वाटर का, दैट मीन्स मिल्क कितना है थ्री बाई फाइव, तो कितना परसेंट हो गया, थ्री बाई फाइव होती है फ्रैक्शनल वैल्यू किसकी, सिक्सटी परसेंट की। क्लियर। यहाँ पर अगर हम मिल्क देखें तो कितना दिख रहा है, टू और वन, मतलब टू बाय थ्री मिल्क दिख रहा है कि नहीं यहाँ पर, बताओ। ओके, अभी हम रुकते हैं, ठीक है, क्योंकि टू इज टू वन ही दे रखा था ना रेशियो। ओके क्लियर है। ओके, अब बात आती है क्या, हमसे इन्होंने बोला कि vessel Q contain this one, Q में आपका थ्री इज टू टू का ratio. Now vessel P and Q को मिक्स करते हो आप किस रेशियो में, थर्टी इज टू एन में। अब बोला है क्या, to form the new mixture in which water is 55%। तो अगर जो मिल्क यहाँ पर जो मिक्स करके बना रहे हो उसमें मिल्क और वाटर देखे तो वाटर 55% है, तो ऑब्वियसली मिल्क आपका 45% रहा होगा 100% के रेस्पेक्ट में। Then find the value of n by two plus seventeen, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो कैसे बताओगे बताओ, आ रही है बात समझ में, क्यों? तो अब एक चीज हमें यहाँ पर ये नहीं समझ में आ रही है कि भाई अगर हम z की तरफ जाएं, ठीक है, तो हमें ये पता लग रहा है कि फाइनली इतना मिल रहा है, ठीक है, और मुझे Q में पता है मिल्क का परसेंटेज, कैसे ना कैसे मुझे P में परसेंटेज पता लग जाए तो हम क्या लगा दें, एलिगेशन, दो लाइन में हमारा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। तो अब सबसे बड़ी बात आती है Z। तो Z में आपको पता लग रहा है इनिशियली यू हैव मिल्क 8, तो इनिशियली का मतलब क्या हुआ, आपके पास 2 यूनिट की वैल्यू कितनी मिल गई 8। कहाँ से आई, क्योंकि भाई आपसे बोल रहा है साफ साफ कि अगर मैं 12 लीटर मिल्क ऐड करती हूँ तो फाइनली जो मिल्क होता है मेरे पास 20 लीटर आता है। दैट मीन्स कितना इनिशियली रहा होगा 8, तब 8 में आपने 12 ऐड किया होगा और आपका 20 आया होगा। तो हम कह सकते हैं इनिशियली 8, तो दो चौको आठ, ये कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर चार हो जाएगा। तो टोटल आठ चार बारह ही लीटर तो यहाँ पर जेड दे रखा है, यही तो टोटल मिक्सचर था। और ये कितना हो गया आपका, जेड की वैल्यू रखी तो बारह दूनी चौबीस प्लस साठ, दैट मीन्स चालीस परसेंट। क्लियर? नाउ पी और क्यू को मिक्स करके क्या बना रहे हो आप, जेड बना रहे हो, सॉरी जो भी है न्यू मिक्सचर बना रहे हो, ठीक है। तो आप सबका मिल्क ले लो, पी में मिल्क कितना है चालीस परसेंट, क्यू में मिल्क कितना है साठ परसेंट, और यहाँ पर फाइनली आपके पास मिल्क कितने में मिक्स किया जा रहा है फोर्टी फाइव परसेंट। ओके, तो देखो यहाँ पर फाइनली कितना आ गया, ये पांच आ गया, ये पंद्रह आ गया, ठीक है। तो ये पांच दिया पंद्रह, पांच एकम पांच, तो ये ratio three is to one आ रहा है। और यहाँ कितना दिया है थर्टी इज टू एन, मतलब इसी को थर्टी इज टू एन। तो अगर तीस यूनिट, तीन यूनिट की वैल्यू थर्टी है तो यहाँ पर वन इंटू टेन करोगे तो एन कितना आ जाएगा आपका, टेन आ जाएगा। जैसे ही एन टेन आया, टेन बाय टू, दो पंचे दस, पंद्रह पांच बीस, option number C is correct. क्या पी क्यू हो रही है? हाँ, पी और क्यू को हमने आ, यहाँ पर मिक्स किया हुआ है, ठीक है। पी और क्यू को मिक्स करके न्यू मिक्सचर हमने यहाँ पर बनाया है, ठीक है। जेड का कोई काम नहीं था, बस जेड का यूज यहाँ पर था, इस वजह से ये डेटा आपको दिया हुआ था, ठीक है, कुछ भी नहीं था घुमा फिरा के। अच्छा क्वेश्चन था, थ्री इज टू वन में मिक्स कर रहे हो और यहाँ पर दिया है मिक्सड इन थर्टी इज टू एन, तो मतलब तीन की वैल्यू तीस, तो एक की वैल्यू दस, तो एन की वैल्यू दस आ गई, और एन बाई टू प्लस पंद्रह पूछा था तो दस बटे दो पांच प्लस पंद्रह बीस। आई होप क्लियर होगा, बढ़िया क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट, आज पेड वाले आए कि नहीं आरआरबी के यूट्यूब पर? पेड वाले तो इतने वो हो गए कि मैम यूट्यूब क्लास नहीं करनी अब, कर लो ये क्योंकि ये पेड की है आपकी। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है। हेरा फेरी, किसने किसको क्या दिया। मिल्क 45 कैसे? शिवानी मुझे बताओ, आपने मिल्क वाटर मिलाया पी और क्यू का और मिल्क और वाटर आया, हम्म बोला है कि अगर फाइनल मिक्सचर में आपका जो वाटर है वो 45% है तो टोटल मिक्सचर 100% रहा होगा, तो सॉरी 55% वाटर दिया तो मिल्क कितना होगा, 100 माइनस 55, 45%, यहाँ से आया। क्लास में मजा आ रही है कि नहीं कमेंट करके बताना, ठीक है, अभी नहीं बाद में, क्योंकि मोटिवेशन मिलेगी तभी आगे क्लासेस यूट्यूब पर आएंगी। तुम लोगों ने मुझे बहुत डिमोटिवेट कर दिया, मैं दुखी चल रही हूँ, तुम लोग गंदे हो तुम लोग। क्वेश्चंस तो बहुत अच्छे अच्छे हैं, अभी दो तीन क्वेश्चन और बचे हैं, थक जाना तो बता देना, एंड कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस अभी इतनी लेट भी नहीं हुआ, बहुत दिन बाद मेंस हुआ है, इतना तो बनता है। करो इसको एक मिनट।
एवरेज के क्वेश्चंस भी मैंने लिए थे इसमें, पीपीटी में बनाए नहीं है इन्होंने। एवरेज के, एवरेज का और मुझे प्रिंटिंग का, प्रिंटिंग के दो क्वेश्चन थे ताकि क्योंकि प्रिंटिंग और एवरेज के ये कॉन्सेप्ट आ जाते हैं आरआरबी में कभी कभी, बनाया नहीं है इन्होंने साहब इसमें। इसमें ना इस क्वेश्चन में थोड़ा सा बढ़िया बेहतरीन पॉइंट है, ठीक है, कि आपका थोड़ा सा घुमा के दिया है, ठीक है, बहुत ज्यादा ही घुमा दिया है इस क्वेश्चन को। और मुझे लग रहा है मेरी रिंग लाइट जो है ना वो भी खराब होने वाली है, लाइट ऑफ रखी है। चलो इधर करते हैं। Aman initially have Q rupees, तो अमन के पास थे यहाँ पर क्यू रुपए, ओके। अब बोला ही बोरोस पी रुपीज, तो ये पी रुपए अपने फ्रेंड से यहाँ पर लेता है ट्वेल्व परसेंट पर एनम पर, ठीक है। तो ट्वेल्व परसेंट पर एनम पर अगर इसने यहाँ पर पी रुपीज लिया, फिर बोला give whole amount to Chaman at eighteen percent per annum, profit earn by Aman after one year, तो वन ईयर के लिए हो रहा है, दैट मीन्स एक साल में आप इंटू वन करोगे तो कोई मतलब नहीं है। यहाँ पर ये किसके लिए होगा, ये आप इंटरेस्ट कौन लेगा, इसका फ्रेंड लेगा, तो ये इंटरेस्ट इसके फ्रेंड के लिए हो गए, कौन देगा, अमन देगा इसको, ठीक है, क्योंकि अमन ने लिया है ना भाई। अगर मैं किसी से पैसा लूँगी तो मुझे उसे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो मान लो मैं अमन हूँ, मैंने अपने फ्रेंड से यहाँ पर आ, उधार लिए, कितने क्यू रुपए मेरे पास पहले से थे, और मैंने कहा भाई पी रुपीज दे दो, मैं आपको ट्वेल्व परसेंट इंटरेस्ट इसका पे कर दूँगी। तो that means P into twelve percent मैंने क्या किया, उसको इंटरेस्ट पे किया, तो ये हो गया इंटरेस्ट जो मिला या प्रॉफिट जो मिला उसके फ्रेंड को। अब आई बात ए की, तो ए के पास अब क्यू था ही, पी ले लिया, तो अब अमन के पास कितने रुपए हो गए, क्यू प्लस पी हो गए, ठीक है। अब क्यू प्लस पी हो गए तो इसने क्या किया, इसने दिया चमन को, ठीक है।
राइटिंग की तो ऐसी तैसी हो रही है आज, पता नहीं क्यों ऐसा हो रहा है। इसने ये पैसा दे दिया चमन को। अब चमन को दिया तो चमन को इसने दिया होगा तो इसने भी तो इंटरेस्ट पे दिया होगा। ये भैया खेल गया है यहाँ पर, क्यों? क्योंकि ये कमा रहा है, उधार लेकर उधार से ब्याज पर ब्याज कमा रहा है। 18% पर एनम पर इसने ये यहाँ पर चमन को दिया होगा। तो अगर मैं बात करूं अमन को यहाँ पर प्रॉफिट होगा तो आप वो भी निकालोगे। बोला क्या है इन्होंने, साफ साफ बोला है profit earn by Aman after 1 year is 50% more than that of Raman. ठीक है, तो अमन को जो यहाँ पर प्रॉफिट होता है वो कितना है, रमन का यहाँ पर 50% मोर होता है। एक तो ये पॉइंट दिया, तो कहीं आगे रमन आएगा जिसको हम यहाँ से क्या करेंगे, कनेक्ट कर पाएँगे। ठीक है, अब बात आती है अमन का प्रॉफिट कितना होगा। तो अमन का प्रॉफिट कितना होगा, अमन को प्रॉफिट यहाँ पर होगा 18% इंटरेस्ट लेगा ये क्यू और पी पर, ये इसका प्रॉफिट हो गया। ठीक है, क्योंकि 1 ईयर की बात हो रही थी। नाउ ये जो प्रॉफिट होगा इसमें से अभी इसने अपने फ्रेंड से भी तो उधार लिए थे पी रुपीज, तो उसका जो प्रॉफिट होगा ये अपने फ्रेंड को दे देगा, तो माइनस करोगे क्या, कितना, जितना ये अपने फ्रेंड को देगा, मतलब P into 12%. That means total profit of Aman is 18% of Q plus 18 minus 12, that means 6% of P. So this is profit of Aman. यहाँ तक बात समझ में आती है क्या, बताओ? करने का मतलब क्या है, ये चीज समझ में आ रही है कि इस क्वेश्चन में कह क्या रहा है आपसे कि क्या करना है भैया, बताओ, आई समझ? इतना क्लियर? कुछ गड़बड़ हुई है क्या? ऐसा ही ज्यादा आ रहा है, आई थिंक मुझे लग रहा है क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ हो सकती है। देखो इन्होंने बोला क्या, आगे पढ़ लेते हैं फिर ही बताऊँगी, अभी नहीं, क्योंकि पी अब, अब इन्होंने बोला if Raman invested P in a scheme offers compound interest for 2 years. ठीक है, तो 2 साल के लिए रमन ने क्या किया, यहाँ पर पी लगाया और कितना, 20% 2 साल के लिए, तो डायरेक्ट आपको पता है इफेक्टिव सीआई रेट 44% हो गया। ठीक है, एंड अनदर स्कीम में ये क्यू लगाता है और कितने पर लगाता है, यहाँ पर simple interest 40% per annum for 3 year, तो ये चार तिया बारह, एक सौ बीस परसेंट हो गया। Then find the compound interest and, uh, earn by Raman is how much percent more than the simple interest earn by him. तो सबसे पहला पॉइंट ये आता है कि भाई पी और क्यू लगा रहा है तो ये है एक तरीके से अमाउंट, और मेरे पास यहाँ पर पी और क्यू के बारे में इंफॉर्मेशन दी है, तो we have to find out the relation between P and Q. तो हम उनको कुछ मान लेंगे, क्यों? क्योंकि मुझे एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत ही नहीं है। हमसे क्या पूछा है, how much percent more और लेस पूछा हुआ है। तो एक पॉइंट जो हमने अभी यहाँ पर छोड़ा हुआ है उसको मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगी, क्या ये वाला पॉइंट जो था आपका, क्या Profit earned by Aman after one year is 50% more than his friend. ठीक है, इस पॉइंट को हमने यहाँ पर लीव किया था, जिसे हम यूज करने वाले हैं। देख रहे हो मैंने हाईलाइट किया हुआ है। देखो ये एक तरीके से केसलेट बन गई आपकी, ठीक है। काफी एग्जाम्स में आपको इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं, तो मिस मत करो जो भी चीजें। अब मैंने इसको यूज किया, अमन का प्रॉफिट है इतना, इसके फ्रेंड का प्रॉफिट इतना है, और इसने बोला है कि अमन का प्रॉफिट 50% मोर है। दैट मीन्स अमन का प्रॉफिट इज 50% मोर, मतलब three by two of what his friend's profit. ठीक है, तो अमन का प्रॉफिट इधर लिख दो, कितना है 18% of Q plus 6% of P is equal to what three by two of his friend's profit, जो था आपका P into 12%। तो ये गया दो छाक बारह, छह त्रिक अठारह परसेंट, ठीक है। तो अठारह परसेंट ऑफ P और ये है सिक्स परसेंट ऑफ P, तो माइनस करोगे तो इधर ट्वेल्व परसेंट ऑफ P, तो आपके पास क्या आ गया इधर, ये आया एटीन परसेंट ऑफ Q और P इधर ले गए तो ये आ गया twelve percent of P. So P and Q का रिलेशन जो चाहिए था वो हमारा आ गया, काम खत्म। कितना आ गया, ये हो गया आपका, अ, छह त्रिक अठारह और छह दूनी बारह, थ्री इज टू टू आ रहा है ना, P by Q three is to two. Now you have what, P की जगह ले लो टू ए, थ्री ए और क्यू की जगह ले लो टू ए, ठीक है। तो यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट इसको इतना मिला और यहाँ पर टोटल इंटरेस्ट रमन को इतना मिला। यही बोला how much percent more और लेस, निकाल दोगे, कोई दिक्कत यहाँ तक? कितना हो गया ये three A into forty four percent, तो सी आई पर मिला तीन चौको बारह, तीन चौको बारह और एक तेरह, और यहाँ कितना मिला बारह दूनी चौबीस, तो दो सौ चालीस। अब ये दोनों ए के रेस्पेक्ट में हमें निकाला परसेंटेज, तो एग्जैक्ट वैल्यू की जरूरत नहीं है। हाँ अगर एग्जैक्ट वैल्यू पूछी होती then we can say can not be determine. Okay, अब यहाँ पर how much percent more less बोला है, तो इसको पहले काटो, किससे, छह दूनी बारह या ग्यारह से काट दो, ग्यारह दूनी बाईस, नहीं यार बारह से काटो, बारह एकम बारह, बारह एकम बारह और ये बारह दूनी चौबीस, तो दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है, और बीस पर पूछा है तो कितना हो गया, बीस पंचे सौ, पांच ने पैंतालीस percent. Option number D is correct. बेहतरीन क्वेश्चन था भैया ये, मतलब टू गुड। आज की क्लास लेकर मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है, क्योंकि जब अच्छी चीजें डिलीवर होती है तो मजा बहुत आता है। क्लियर? क्वेश्चन ऐसा करो, नंबर ऑफ क्वेश्चंस पचास लगाने से मतलब नहीं है। एक क्वेश्चन लगाया, सी आई एस आई पूरे उसकी निचोड़ लिया आपने कि बोरोइंग का कॉन्सेप्ट है एंड ऑल सारी चीजें, ये आपको पीओ मेंस तक काम देगा, IBPS PO SBI PO का। एसआई मोर कैसे हो गया, कहाँ पर? हाँ बात तो सही है आपकी, एसआई मोर कैसे हो गया? हम्म, क्वेश्चन बनाने वाली की गलती है इसमें, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझो, भावनाओं पे मत जाओ।
डीआई न्यू बैच में yes Aman, DI new batch arithmetic जो विक्रम बैच आपका लॉन्च हुआ है उसमें सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है, सब कुछ, आपको कुछ भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ना आपको किसी के पास जाने की जरूरत है, ना आपको यूट्यूब के पास जाने की जरूरत है, वहां पर सारी चीजें आपकी कवर होंगी, ठीक। वहां पर इवन मैंने ibps RRB PO mains का जो लाइव बैच चल रहा है अभी वो भी फ्री दे दिया, ठीक है, ये उसी की क्लास है आप। क्लियर? ईयर ज्यादा लग रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है, भावनाओं को समझो। नेक्स्ट, चलो ऐसे करो, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, करिए। ऋतिक सेशन डेली होंगे, कमेंट करके बताना आप लोग, क्लास खत्म हो जाए, जैसी डिमांड वैसी supply. Downstream speed of boat on Tuesday 30% less than the Monday, while the upstream speed of Monday is this much is more than the Tuesday. Find the speed of boat in still water in Monday. If you have both the days same uh, speed of stream is given. अब कभी भी आप एक बात को ध्यान रखिएगा क्या कि आपके पास दो बोट हैं, ठीक है। यूजुअली हम प्रीलिम्स में क्वेश्चन क्या करते थे, सेम एक्स और ए लेकर चलते थे, पर यहाँ पर आपके पास दो बोट हैं तो उनका बोट की स्पीड अलग होगी। जब तक बोले ना कि बो-, दोनों बोट की स्पीड सेम है तब तक आप नहीं मानोगे। तो दोनों की बोट की स्पीड अलग, और बोल दिया है कि जो स्पीड ऑफ स्ट्रीम है दोनों के लिए सेम है, ठीक। तो मैंने यहाँ पर आपसे बोला क्या कि आपके पास था मंडे और ट्यूसडे, तो मैंने कह दिया मंडे और ट्यूसडे का डेटा विजिबल है, नहीं विजिबल। अब यहाँ पर हमने कह दिया यहाँ पर क्या स्पीड ऑफ बोट, यहाँ पर आपकी डाउन स्ट्रीम और up stream, okay, Monday and Tuesday सही जा रहे हैं, ओके। तो अब यहाँ पर मैंने कह दिया ए और यहाँ पर बी कह दिया सपोज, ठीक है। स्पीड ऑफ स्ट्रीम हमें पता है कितनी दे रखी है आपको, यहाँ पर कहाँ गई, 12 किलोमीटर पर आवर, तो आपके पास 12 kilometre per hour speed of stream आपको दे दी है, क्लियर। अब बात आती है क्या कि down stream speed of boat on Tuesday, तो डाउन स्ट्रीम ट्यूसडे की जो है और आपकी डाउन स्ट्रीम दैट ऑफ बोला है ना, देन दैट ऑफ, तो down stream on Monday 30% less, that means अगर ये 100 है तो ये 70 होगी। रेशियो कितना आ गया आपका सेवन इज टू टेन का, यही तो आएगा।
बताओ सेवन इज टू टेन का यही रेशियो आपको दिखेगा। फिर उसके बाद आप इतना समझ रहे हो कि अगर हम देखें डाउन स्ट्रीम की बात करें, so this one is A plus twelve and this is B plus twelve. तो आपके पास एक तरीके से ये रेशियो भी तो आ गया क्या कि ट्यूसडे और मंडे का, तो ये हो गया बी प्लस ट्वेल्व अपॉन में ए प्लस ट्वेल्व। क्या रेशियो दिया है आपको ये seven by ten, okay okay ten by seven. Clear इतनी बात। अब नेक्स्ट में दिया था क्या कि up stream on Monday 18 more than, तो up stream in Monday up stream on Tuesday से कितनी 18 ज्यादा है, तो अप स्ट्रीम ऑन मंडे कितनी हो जाएगी ए माइनस ट्वेल्व, ओके, और ये कितनी हो जाएगी यहाँ पर b minus twelve is equal to eighteen. तो यहाँ से आपको मिल गया क्या a minus b is equal to eighteen. Now you have two equations and two variables, निकाल लोगे ये सेवन बी बारह सत्ते चौरासी, इधर टेन ए प्लस एक सौ बीस, तो अब क्या हो गया ये आपका seven b minus ten a is equal to दस में से चार गया छः, आठ तीन ग्यारह छत्तीस, यही दिख रहा है। एक बार क्रॉस चेक कर लो सारी वैल्यूज मैंने सही लिखी हैं। ओहो हो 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 हो, गलती हुई है शायद ना, क्योंकि आपको ये किसका दिया था, ट्यूसडे का थर्टी लेस दिया था, सेवन बाय टेन होगा। हाँ यहाँ पर हमने गलत कर दिया, सॉरी फॉर दिस, ठीक है, सेवन बाय टेन होगा ना, अब ओके ठीक है, क्योंकि हमने यहाँ पर गलत निकाल दिया, ये ये रिलेशन आपका उल्टा आ गया, इक्वेशन उल्टी बन जाएगी। कितना हो गया ये ten b plus one twenty is equal to seven a plus eighty four. Now you have what seven a minus ten b is equal to thirty six, और ये था a minus b is equal to eighteen. तो मैं क्या करूं, इसको सेवन बना दूं, तो सेवन इस पूरी इक्वेशन को सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, ये हो गया seven b and this one is what eighteen seven सात अट्ठे छप्पन, सात पांच बारह, अगेन टेबल भूल गई मैं, चलो माइनस ये प्लस ये और माइनस ये, तो ये आ गया three b, minus minus cancel हो जाएगा, this one is ninety, so b is equal to ninety. बोला क्या था आपसे, find the speed of boat in still water on Monday, that means you have to find out the value of a. A बता दो कितना आएगा, ए माइनस बी अगर एटीन है, बी की वैल्यू कितनी आ रही है, सॉरी थर्टी आ रही है, ठीक है। जैसे ही ए माइनस बी एटीन है तो ए कितना हो जाएगा forty eight, so this one is your answer, option number A is correct, ठीक है, क्लियर अब ओके है, ओके।